और देखिए एक और बड़ी जानकारी पर भी आपका रुख करना चाहेंगे और बड़ी जानकारी देखिए लखनऊ से ही सामने आती हुई, जहां सचिवालय के कर्मचारियों को बड़ी राहत मिलती हुई। ये एक और बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, सचिवालय के कर्मचारियों को बायोमेट्रिक हाजिरी से अब छूट दी जाएगी और कई दफ्तरों में कर्मचारियों को बायोमेट्रिक हाजिरी से छूट होगी। कई विभागों के प्रमुख सचिवों ने अपने स्टाफ को ये राहत दी है और देर रात तक दफ्तर खुलने का हवाला देकर ये छूट दी गई है। प्रमुख सचिव सचिवालय प्रशासन ने इसको लेकर आदेश जारी किए हैं और सचिवालय प्रशासन और सचिवालय संघ में तनातनी चल रही थी और इस बीच अब ये बड़ी राहत देने का काम किया है। तो देखिए सचिवालय के कर्मचारियों को ये बड़ी राहत देने का काम किया गया है और सचिवालय के कर्मचारियों को बायोमेट्रिक हाजिरी से अब छूट दी जाएगी। तो ये देखिए बड़ी राहत होगी कहीं ना कहीं सचिवालय के कर्मचारियों के लिए और कई विभागों के प्रमुख सचिवों ने अपने स्टाफ को ये राहत दी है और देर रात तक दफ्तर खुलने का हवाला देते हुए ये छूट दी गई है। प्रमुख सचिव सचिवालय प्रशासन ने इसको लेकर आदेश जारी किया है और सचिवालय संघ में जिस तरह से तनातनी चल रही है उसी बीच ये बड़ी राहत की खबर सचिवालय के कर्मचारियों के लिए। कर्मचारियों को बायोमेट्रिक हाजिरी से छूट दी जाएगी और कई दफ्तरों में कर्मचारियों को बायोमेट्रिक हाजिरी में छूट दी जाएगी। कई विभागों के प्रमुख सचिवों ने अपने स्टाफ को इसको लेकर जानकारी दी है और देर रात तक दफ्तर खुलने का हवाला देकर ये छूट दी गई है। और इस बीच एक बार फिर से अपने यूपी स्टेट हेड राघवेंद्र का रुख कर लेते हैं। राघवेंद्र, तो देखिए सचिवालय के कर्मचारियों को बायोमेट्रिक हाजिरी से छूट मिलेगी और इसी के साथ ये बड़ी राहत कर्मचारियों को दी जा रही है। इस राहत को किस तरह से देखा जाए और कर्मचारियों में अब कितना ज्यादा उत्साह देखने को मिलने वाला है काम को लेकर?
बिल्कुल मनीषा, जिस तरह की खबर सामने आई कि बायोमेट्रिक से सचिवालय कर्मचारियों को इस बार छूट दे दी गई है और काम का हवाला दिया गया है कि देर रात तक या देर शाम तक ये कर्मचारी काम करते हैं, इसलिए छूट मिल गई है। लेकिन मनीषा, हम बताना चाहेंगे दर्शकों को कि जो आम जनता है वो अगर सचिवालय आना चाहती है तो वो 10 से 4 ही उसके लिए प्रवेश मिलता है और वो अपने काम के सिलसिले में भेंट मुलाकात कर्मचारियों से, अधिकारियों से कर सकती है।
हम्म।
और ऐसा नहीं है कि हर विभाग में देर शाम तक या देर रात तक काम होते हों। अगर आम जनता की समस्याओं का समाधान समय से हो जाए तो बायोमेट्रिक्स की भी जरूरत न पड़े। शायद कर्मचारियों और अधिकारियों की शिथिलता को ध्यान में रखते हुए समय से कार्यालय न पहुंचने जैसी बातें सामने आने के बाद ही सीएम योगी आदित्यनाथ द्वारा बायोमेट्रिक्स की व्यवस्था की गई थी कि अब इसी के तहत आप समय से आएंगे और समय से जाएंगे। इससे इनकार नहीं है कि कई ऐसे विभाग हैं जहां पे देर रात या देर शाम तक काम होते हैं, चूँकि काम का इतना बड़ा बोझ है, लेकिन उस आधार पर बायोमेट्रिक से छुटकारा देना समझ से परे है। कर्मचारियों के लिए या अधिकारियों के लिए बायोमेट्रिक सचिवालय में अनिवार्य होना ही चाहिए ताकि वो समय से आएँ और आम जनता जो दूर दराज के प्रदेश के जिलों से आती है वो उनसे समय से मुलाकात कर सकें और वो अपने काम के सिलसिले में उनसे मिल सकें।
हम्म। हम्म।
हालांकि ये कर्मचारी, ये अधिकारी समय से काम का निस्तारण करते रहें तो न आम लोगों को आने की ही जरूरत पड़े और न ही बायोमेट्रिक्स की ही जरूरत पड़े।
कहीं न कहीं से सचिवालय कर्मचारियों के कार्यों की शिथिलता को ध्यान में देखते हुए ही उनके द्वारा समय से न पहुंचने के वजह से ही सरकार द्वारा ये निर्णय लिया गया था। लेकिन फिलहाल इसमें बायोमेट्रिक्स पर अब छूट दे दी गई है। इससे सचिवालय कर्मचारियों की बात करें या उनके संगठन की बात करें तो उनमें खुशी का माहौल है, लेकिन कहीं ना कहीं ये आम जनता के लिए जिनके कार्य पेंडिंग पड़े रहते हैं, जो समय से आकर भेंट मुलाकात नहीं कर पाते हैं, उनके लिए ये सही नहीं है।
हम्म।
फिलहाल सचिवालय कर्मचारियों के लिए बायोमेट्रिक्स पे रोक लगा दी गई है, अब कुछ दिन के लिए छूट उनको मिल गई है।
बिल्कुल राघवेंद्र, तो देखिए अभी हाल ही में जब शिक्षकों के लिए ये नियम लागू हुआ था तो उनमें बहुत ज्यादा एक आक्रोश की स्थिति देखने को मिली थी और ऐसे में अब कई विभागों के प्रमुख सचिव ने अपने स्टाफ को जिस तरह से राहत दी है, तो ऐसे में क्या उन विभागों में भी इस तरह की मांग उठने की अब उम्मीद?
बिल्कुल, एक संभावनाएं तो बनती ही हैं, क्योंकि ये एक आधार बन जाता है कि अगर सचिवालय कर्मचारियों को छूट दी जा सकती है तो शिक्षकों को क्यों नहीं छूट दी जा सकती है।
हम्म।
हालांकि जब बेसिक शिक्षा की बात करें तो प्रेरणा ऐप जिस तरह से लाया गया, समय से स्कूल पहुंचने के लिए बातें हुई, फिर बायोमेट्रिक्स की बातें आई तो उसका भी वहाँ विरोध किया गया, जिस तरह सचिवालय कर्मचारियों ने विरोध किया। तो ये जरूर दर्शाता है कि समय से अगर किसी को काम करने के लिए बुलाया जाए, समय समय से पंक्चुअल काम लिया जाए, तो वहाँ पे हर आदमी अपने लिए छूट की एक प्रबंध करने की बात करता है, एक व्यवस्था अपनाने की बात करता है, और उसमें जो ये संगठन होते हैं वो काफ़ी हद तक सहायक भूमिका में होते हैं और उनके द्वारा इस तरह के बातों पे रोक लगवाने में वो सफल भी हो जाते हैं, जिस तरह सचिवालय कर्मचारियों का हुआ। लेकिन अब अन्य विभागों की बात करने, हम बेसिक शिक्षा की बात करने या अन्य जो भी विभाग हैं, उनको एक मजबूत आधार मिलेगा कि जब सचिवालय कर्मियों को ही छूट आपने दी हुई है तो प्रदेश के जिलों में जो बेसिक शिक्षा के शिक्षक हैं उनको आप छूट क्यों नहीं देंगे।
हम्म।
तो ये एक आधार बन सकता है और वहाँ पे भी इस तरह की बातें देखने को मिल सकती हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल राघवेंद्र, तो जो व्यवस्थाएं हैं वो अव्यवस्थाओं में परिवर्तित ना हो, ऐसी उम्मीद की जा रही है। और फिलहाल इस तमाम जानकारी को साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए उम्मीद यही है कि जितनी भी व्यवस्थाएं हैं वो व्यवस्थित तरीके से ही, सुचारू तरीके से चलती रहें और किसी भी प्रकार की अव्यवस्था में परिवर्तित ना हो। इस उम्मीद के साथ फिलहाल यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। पल पल का अपडेट बाकी खबरों पर भी देते रहेंगे।
क्या आप खाते पीते तो बहुत हैं पर आपकी सेहत नहीं बनती? भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता। दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है।
मेन बात है खाया पिया लगना, और अगर खाया पिया लगेगा नहीं तो आपकी सेहत बनेगी कैसे? इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयुर्वेदा ने एक ऐसी दवा का निर्माण किया है जो कि आपके पाचन तंत्र को, आपके लिवर को दुरुस्त करने का काम करती है। इस दवा से आपकी भूख बढ़ेगी, आप खाना अच्छे से खाएंगे और वो पूरी तरह से हजम होगा तो आपके शरीर में अपने आप खून बनेगा, हड्डियां मजबूत होंगी, शरीर पर मांस चढ़ेगा, ताकत महसूस होगी और आपका वजन बढ़ने लग जाएगा। सिर्फ छह सौ निन्यानवे रुपए की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे zero double one four five four.